को देखते हैं तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का फिलिंग कैसे होगा। पहले इलेक्ट्रॉन जाएगा वन एस में, वन एस में जाने के बाद इलेक्ट्रॉन किसमें फिल करेगा, it will fill into two S. Two S में फिल होने के बाद ये किसमें फिल करेगा, it will fill into two P. Two P के बाद थ्री एस, थ्री एस के बाद थ्री पी, थ्री पी के बाद फोर एस, फोर एस के बाद थ्री डी, थ्री डी के बाद फोर पी, फाइव एस, फिर उसके बाद four D, five P, six S, फिर फोर एफ, फिर उसके बाद five D, six P, seven S, arrow जो है वैसी फिलिंग होगी। फिर उसके बाद दोबारा हम बिगिन करेंगे five F, six D, seven P. अब यहाँ पे बच्चा ये डाउट पूछता है कि सर अब उसके बाद ये जी फिलिंग नहीं होनी चाहिए, बिकॉज अभी डिस्कवर्ड एलिमेंट कितने हैं, हंड्रेड एंड एटीन एलिमेंट्स डिस्कवर्ड है, तो अभी हमारे सामने टेंशन है नहीं। बट हाँ, अगर फर्दर ऐसा कुछ होता है तो आप जी सबशेल लिख सकते हैं, कुछ क्वेश्चन में भी हो सकता है आपको जी सबशेल मेंशन हो। तो आप ये तरीका यूज़ करके lectronicconfiguration लिखिए एंड ट्राई करिए। और lectronicconfiguration लिखने के बाद हम अभी आपको ये सजेस्ट करेंगे, आप ट्राई करिए कि कित-, कितने एलिमेंट के बाद एस ब्लॉक में फिलिंग होती है, कितने एलिमेंट के बाद पी ब्लॉक में फिलिंग हो रही है, कितने एलिमेंट के बाद डी। ऑब्वियसली एस और पी का क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, मेन तो इंपॉर्टेंट है डी ब्लॉक। फिर कितने एलिमेंट के बाद एफ ब्लॉक में फिलिंग हो रही है। और फिर आप वो वीडियो देखिए कि ग्रुप नंबर, पीरियड नंबर कैसे फाइंड करते हैं, और उसके बाद आप lectronicconfiguration लिखिए।